नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। इस वीडियो का टॉपिक है लिटरेचर यानी साहित्य का पार्ट टू। पार्ट वन में हमने ज्ञानपीठ पुरस्कार से संबंधित जानकारी देखी थी। अब उससे आगे की ज्ञानपीठ पुरस्कार की जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे और साथ-साथ रिलेटेड लिटरेचर और जीके से संबंधित जानकारी भी देखते चलेंगे। वीडियो की शुरुआत से पहले ये एक मोटिवेशनल कोट। जब सफलता की ख्वाहिश आपको सोने ना दे, जब मेहनत के अलावा और कुछ अच्छा ना लगे, जब लगातार काम करने के बाद भी थकावट ना हो, समझ लेना सफलता का एक नया इतिहास रचने वाला है। तो मेहनत करते रहिए, आपकी मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाएगी, इस बात पर विश्वास रखें। मेहनत करने वाले को सफलता एक दिन देर सवेर मिल ही जाएगी और देर से मिलेगी तो समझिए आपकी सफलता बहुत ज़्यादा ग्लोरियस, शानदार होगी। अब तक सोलह भाषाओं के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जा चुका है, लेकिन इन सोलह भाषाओं में से सिर्फ एक ही भाषा ऐसी है जिसके लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्तकर्ता एक महिला लेखिका रही। तो अब तक एकमात्र भाषा जिसके लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता एक महिला लेखिका रही। तो Punjabi is the only language so far for which the first Jnanpith awardee is a woman author, और वो लेखिका है अमृता प्रीतम, जिन्हें उन्नीस सौ इक्यासी में कागज से कैनवास के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया। और ये अमृता प्रीतम जी साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला भी हैं, first woman recipient of Sahitya Akademi award. तो अमृता प्रीतम उन्नीस सौ छप्पन में अपनी कविता सुनहे दे के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। सुनहे दे यानी संदेश। और इनकी आत्मकथा का नाम है रसीदी टिकट। अमृता प्रीतम जी से जुड़े क्वेश्चन जो केबीसी में कभी ना कभी पूछे गए, जो मुझे पता है आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। ये दो क्वेश्चन तो सेम ही है, सिर्फ क्वेश्चन का फॉर्मेशन अलग-अलग है और ये अलग-अलग सीजन में पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन में तो इनकी एक और फेमस कविता का जिक्र है, अज अखा वारिस शाहनु। इस कविता में भारत विभाजन के समय पंजाब के भयंकर हत्याकांडों का अत्यंत दुखद वर्णन है। ये इस कविता में वारिस शाह का आह्वान कर रही है। वारिस शाह अठारहवीं सदी की मशहूर प्रेम कथा हीर रांझा के लेखक है। तो हीर रांझा के लेखक कौन है? तो वारिस शाह। ये कह रही हैं कि वारिस शाह जी अपनी कब्र से उठो और पंजाब की लाखों रोती बेटियों के दर्द का एक नया पृष्ठ लिखो। और ये एक क्वेश्चन इनके उपन्यास पिंजर पर है, जिस पर एक मूवी भी बनी हुई है। और इस पिंजर उपन्यास में भी विभाजन की त्रासदी पर ही प्रकाश डाला गया है। अब तक जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ, यानी अगस्त दो हज़ार तेईस तक, सबसे ज्यादा बार ज्ञानपीठ पुरस्कार हिंदी भाषा के लिए दिया गया है। अब तक ग्यारह हिंदी लेखकों को ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया है, जिसमें नौ पुरुष है और दो लेखिका है, एक महादेवी वर्मा और दूसरी कृष्णा सोबती। ये महादेवी वर्मा जी से संबंधित जानकारी तो हमने पहले पार्ट में ही देख ली थी और कृष्णा सोबती जी को दो हज़ार सत्रह में ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया था।
कृष्णा सोबती हिंदी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला लेखिका है। 1980 में इनके उपन्यास जिंदगी नामा जिंदा रुख के लिए हिंदी का साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। और ध्यान दें, कृष्णा सोबती हिंदी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला है, पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला अमृता प्रीतम है, जो इसी वीडियो में हमने पहले जाना भी था। Clear? First women recipient of Sahitya Akademi award तो Amrita Pritam, whereas first female recipient of Sahitya Akademi award for Hindi language is Krishna Sobti. और हिंदी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम लेखक हैं कवि पंडित माखनलाल चतुर्वेदी। 1955 में इन्हें इनके कविता संग्रह हिम तरंगिणी के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब तक सबसे ज्यादा बार ज्ञानपीठ पुरस्कार हिंदी के लिए दिया गया 11 लेखकों और उसके बाद कन्नड़ के 8 लेखकों को। तो वहीं पर संस्कृत, कश्मीरी और अंग्रेजी ये ऐसी भाषाएं हैं जिनके लिए अब तक सिर्फ एक बार ही ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो कश्मीरी भाषा के एकमात्र लेखक ज्ञानपीठ अवार्ड रेसिपेंट तो रहमान राही और ईयर 2004। और इसी तरह संस्कृत के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाले एकमात्र लेखक तो सत्यव्रत शास्त्री 2006 में। 2006 में सत्यव्रत शास्त्री जी को संस्कृत के लिए और रविंद्र केलकर जी को कोंकणी भाषा के लिए संयुक्त रूप से ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और ये दोनों ही अपनी अपनी भाषा के फर्स्ट अवार्डी थे ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले। सत्यव्रत शास्त्री जी संस्कृत के तो रविंद्र केलकर जी कोंकणी भाषा के लिए फर्स्ट अवार्डी थे ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले। और सत्यव्रत शास्त्री तो अब तक एकमात्र ही है संस्कृत के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले। और अंग्रेजी के एकमात्र लेखक ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करता है अमिताभ घोष 2018 में। 1982 तक यह सम्मान लेखक की किसी विशिष्ट एक कृति के लिए दिया जाता था, लेकिन इसके बाद यह लेखक के भारतीय साहित्य में संपूर्ण योगदान के लिए दिया जाने लगा। यानी एकल कृति के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड प्राप्त करने वाली अंतिम लेखक महादेवी वर्मा है 1982 में। और ये तीनों अवार्डी और रविंद्र केलकर जी 1982 के बाद के हैं, तो इन्हें किसी एक कृति के लिए सम्मानित नहीं किया गया था। अब तक यानी 2023 में 2022 के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित करने के बाद तक 16 भाषाओं के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया है। उसमें से हमने 7 भाषाओं के फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्डी हम जान चुके हैं। जी शंकर कुरूप जो ओवरऑल फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्डी हैं, तो इनकी लैंग्वेज मलयालम के तो ये फर्स्ट अवार्डी ही होंगे, है ना। और फिर हिंदी के सुमित्रा नंदन पंत जी, ये पहले पार्ट में हमने जाना। और अब इस वीडियो में हमने जाना पंजाबी के लिए अमृता प्रीतम, कश्मीरी के लिए रहमान राही, संस्कृत के सत्यव्रत शास्त्री, कोंकणी के लिए रविंद्र केलकर, अंग्रेजी के लिए अमिताभ घोष। तो इस तरह हमने कुल 7 भाषाओं के फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्डी देख लिए हैं। अब बाकी की 9 भाषाओं के लिए फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्डी आप पूरी लिस्ट स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। लेखक का नाम, किस वर्ष, भाषा व किस रचना के लिए उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। इस तरह जिस भी प्रांत या भाषा से आपका संबंध है उनकी पूरी जानकारी ध्यान से लिख लें और पढ़ लें। जैसे उन्नीस सौ सड़सठ में उमाशंकर जोशी जी को उनकी रचना निशिता के लिए गुजराती भाषा का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया और उसी वर्ष यानी उन्नीस सौ सड़सठ में ही के वी पुटप्पा जी को कन्नड़ भाषा का फर्स्ट ज्ञानपीठ उनकी रचना श्री रामायण दर्शनम के लिए। उन्नीस सौ उनसत्तर में फिराक गोरखपुरी जी को उर्दू भाषा का फर्स्ट ज्ञानपीठ गुले नगमा के लिए। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में विष्णु सखाराम खांडेकर जी को मराठी भाषा का फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया उनकी रचना ययाति के लिए। इसी तरह ये पूरी लिस्ट आप नोट कर लें और पढ़ लें। वीडियो में दी जानकारी के आधार पर पूछे गए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट में दे दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दें। अपने विचार वीडियो के बारे में अच्छे या बुरे या कोई सुझाव हो तो कमेंट कर दें और इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस और केबीसी की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें जो बिल्कुल फ्री है और साथ में जो बेल आइकन है उसे क्लिक कर और नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thank you so much and all the very best.